जिन्हें सुन सुनकर हम बोलना सीखे हो उनके सामने बोलने में बड़ा घबराइट होती है आज मुझे ये अवसर मिला कि जिन सोनिया गांधी जी को हम सुन सुनकर प्रेरित होते थे आज उनके आशिरवाद से मैं 85 महाधिवेशन में बोल रहा हूँ वक्त ऐसा आया है इस देश में अभी कॉंग्रेस पार्टी खड़के साहब जब बोलते हैं उनकी वाणी में चूले की महक होती है मिट्टी की खुश्बू होती है और जब राहूल गांधी दहारते हैं तो दिल्ली से नाकपूर तक नहरू गांधी नहरू गांधी बोलते रहते हैं हमारे प्रधान मंत्री जी और उनके कूरी नेत उन्हें समझे नहीं आता हुआ क्या जवाब क्या देंगे सोनिया जी से हम सीखे हैं कितनी भी कठिन परिस्थिती हो सौम्यता से कोई समझोता नहीं होता है कोई मूल्यों से कोई समझोता नहीं होता है यह हम सोनिया जी से सीखें राहुल जी आप में महत्मा गांधी की सरलता और नहरू की गहराई है आप से ये क्या मुकाबला कर पाएंगे दो तरह की विचारधाराओं की लड़ाई है दो तरह की विरासतों की लड़ाई है तो जब मैं आप से कह रहा था कि ये दो विरासतों की लड़ाई है जड़ें जोड़ती हैं और शाखाएं बाटती हैं हमारी जड़ों से इनको नफरत है क्योंकि हम जोडने की बात करते हैं हमें इनकी शाखाओं से नफरत नहीं है लेकिन जो इनकी शाखाएं बाटने का काम करती हैं उसी को रोकने के लिए राहुल गांधी चार हजार किलोमीटर पैदल चले हम भी आराम उठा सकते थे घर पे रहकर क्या ज़वरत थी राहुल गांधी जी को इस तरह से पैदल चलने की, लोगों से मिलने की, इतना संघर्ष करने की मुझे मीडिया के साथियों पर भी उनको देखता हूँ तो बड़ा बुरा लगता है, दर्द होता है मन में, आज इनकी आवाज भी बंद कर दी गई है, हम तो फिर भी बोल लेते हैं विपक्ष में रहकर, हम तो बोलते थे और इनका हक था, बोलना चाहिए था, इनको, इनका करतवे था, ये बोलते थे, आज ये सरकार से सवाल नहीं पूछ सकते, सरकार से पूछना तो छोड़ दीजिए, हम से ही सवाल पूछते हैं, चलिए आपका स्वागत है, आप हम से सवाल है ना ये करोडों लोगों के संघर्ष की दास्तान इस दाड़ी में दिखाई देती है जो आप से मिले थे भारत जोड़ो यात्रा के दोरा इस दाड़ी को जब देखते हैं तो पिछले नौ साल का सफर इस देश के नौजवान बेरोजगार नौजवान इस देश के जूचते हुए व्यापारी इस देश का मीडिया हम सब का सफर दिखता है इस दाड़ी में हम देख रहे थे आप कैसे करोडों लोगों से मिलते थे उनका दर्द सुनते थे उनका दुख बाड़ते थे बार-बार घंटी बज रही है लेकिन यह बात जरूरी है कि यह जो लड़ाई है मध्यवाद की लड़ाई लेफ्ट और राइट दोनों से होती आई है जो सेंट्रिजम है सेंट्रिजम दोनों का सम्मिश्रण है लेफ्ट का भी और राइट का भी यह देश मध्यवादी देश है कॉंग्रेस पार्टी मध्यवादी पार्टी है इस देश का सम्विधानिक मूली जो है जो धाचा है वो भी मध्यवादी है हमारी किसी से लड़ाई नहीं है कि हम लेफ्ट के खिलाफ है या राइट के खिलाफ है हम एक्स्ट्रीम लाइफ लेफ्ट के खिलाफ है हम एक्स्ट्रीम राइट के खिलाफ है तीसरी बार घंटी बजी है और रंदीब जी बार-बार मुझे आँखे दिखा रहे हैं लेकिन इस लड़ाई में हम पीछे हटने वाले नहीं है और तो क्या होगा एक दो बार और हवाईजाज से उतार देंगे हम उतर जाएंगे लेकिन लड़ते रहेंगे आपकी आवाज उठाते रहेंगे यह हमारा वादा है क्योंकि मेरा नेता राहूल गांधी, मेरी नेता प्रियंका गांधी मुझे आज तक वो डरते वे नहीं दिखे तो हम क्यों डरें? हम भी नहीं डरेंगे लड़ेंगे, लड़ेंगे और जीतेंगे जय हिंद, जय कॉंग्रेस